नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ Diwali Special laddu, वो भी घर के सामानों से। तो चलिए बनाते हैं। ये मैंने सामान लिया हुआ है, खोआ है, सूजी है और ये चीनी है, ये हाफ कप दूध है और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, काजू, बादाम, किशमिश और ये इलायची। तो सबसे पहले मैं सूजी को रोस्ट कर लूँगी। तो चलिए इसको अच्छी तरह रोस्ट कर लेते हैं। तो इसको मैं मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करूँगी। हाई फ्लेम पे रोस्ट करने से ये अंदर से कच्चा रह जाता है और ऊपर से लाल हो जाता है, तो इसीलिए इसे मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। तो ये देखिए सूजी थोड़ा-थोड़ा गोल्डन होने लगा है। तो अब ये मेरी सूजी अच्छे से रोस्ट हो गई है, तो मैं इसे एक बाउल में निकाल लूँगी। अब इधर मैं कढ़ाई में हाफ कप दूध डाल दूँगी और दूध जब बॉईल हो जाएगा तब मैं इसमें खोआ मिक्स करूँगी। तो यहाँ मेरा दूध बॉईल हो गया, अब मैं ये खोआ इसमें डाल देती हूँ। खोआ मैंने फ्रिज में रख दिया था, इसलिए मेरा खोआ थोड़ा सा हार्ड हो गया है। तो ये जैसे जैसे गर्म होगा वैसे वैसे ये पिघल जाएगा। तो ये देखिए जैसे जैसे ये गर्म हो रहा है वैसे वैसे ये मेल्ट होना शुरू हो गया है। तो ये देखिए मेरा खोआ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे धीरे-धीरे पकाएंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये गोल्डन कलर ना आ जाए इस पे। तो ये देखिए मेरा खोआ लगभग पक गया है, लेकिन गोल्डन नहीं हुआ अच्छे से, तो इसे और गोल्डन करेंगे। और इसी टाइम पे मैं इसमें चीनी ऐड कर लूँगी। चीनी मैंने स्वाद अनुसार ऐड किया है क्योंकि खोआ ऑलरेडी मीठा होता है, तो इसमें चीनी मैंने थोड़ा सा ही ऐड किया है। तो ये देखिए मेरा खोआ गोल्डन हो गया है। तो अब मैं इसमें इलायची कूट करके डाल लूँगी। इलायची डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब मैंने जो ये ड्राई फ्रूट कट करके रखे हैं उसे भी मैं इसमें डाल करके अच्छे से मिला लूँगी। तो ये देखिए मेरा खोआ अच्छे से गोल्डन हो गया है। तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसे ठंडा करूँगी। तो इसे थोड़ी देर के लिए हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो ये देखिए मेरा खोआ ठंडा हो गया है। तो मैं थोड़ा सा खोआ एक बाउल में निकाल लूँगी और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स बचा के रखे हैं वो भी मैं इसमें डाल लूँगी। ये फूड कलर है, तो इसमें मैं एक पिंच फूड कलर डाल करके इसे मिक्स कर लूँगी। तो इसे फूड कलर डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा।
इसको हम फिलिंग में यूज करेंगे। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से फूड कलर के साथ मावा को मिक्स कर लिया है। तो चलिए इसका छोटा-छोटा बॉल बनाते हैं। तो ये देखिए, मैं इसे थोड़ा सा ले करके हाथों पे ऐसे मसल करके और इसका छोटा-छोटा बॉल बना लूँगी। तो सारे जो मैंने कलर मिक्स किए हुए हैं मावा में, उसका मैं छोटा-छोटा बॉल बना लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने सारे बॉल बना लिए हैं। अब चलिए लड्डू बनाते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा मावा को हाथ पे लिया है और उसे बीच में दबा करके उसमें मैंने ये जो गोल लड्डू बनाए थे उसको रख करके उसको अच्छे से कवर कर दूँगी और इसको दोनों हाथों से घुमा घुमा कर गोल कर लूँगी। तो मेरा लड्डू बन गया है। तो इसे मैंने जो सूजी भून करके रखा है उस पर इसके घुमा घुमा कर अच्छे से चारों तरफ से घुमा घुमा कर इस पे सूजी को अच्छे से फैला देंगे। ये देखिए, एक और बना करके मैं आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल सेम तरीके से ही करना है। ये बीच में उंगली से दबा के गैप बना दें, उसमें छोटा सा जो बॉल है उसको डाल करके अच्छे से कवर कर दें और उसे हाथों पे गोल गोल घुमाते हुए लड्डू का शेप दें और इसे अच्छे से राउंड राउंड घुमा के सूजी के ऊपर इस पे अच्छे से सूजी लगा दें और फिर हाथों पे इसको अच्छे से एक्स्ट्रा सूजी को झाड़ लें। तो ये देखिए, मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं। देखने में लग रहा है ना बहुत ही खूबसूरत। तो अब मैं इसे कट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, देखिए अंदर से कितना खूबसूरत लगता है। और एक तोड़ करके भी दिखा देती हूँ मैं आपको।
इस दिवाली आप इस recipe को अपने घर पे बनाएं और एंजॉय करें। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड subscribe करें। Thank you, bye.